Let's do question number 32 of exercise 17B. Question number 32 is, in a corner of rectangular field with dimension 35 meter and 22 meter. एक रेक्टेंगुलर फील्ड है उसके कॉर्नर पर जिसका डायमेंशन है, रेक्टेंगुलर फील्ड का डायमेंशन है 35 metre and 22 metre. Side by side बना लेते हैं। ये रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसका डायमेंशन दे रखा है 35 मीटर इंटू 22 मीटर, ये 22 मीटर है। आगे क्या कह रहा है, a well with 14 metre inside diameter is dug 8 metre deep. इसके कॉर्नर पे एक वेल हमारा खोदा गया, एक कुआँ खोदा गया। तो कुआँ किस फॉर्म में होता है, सिलेंडर की फॉर्म में होता है। ये खोदा गया, वेल खोदा गया। अब आगे क्या कह रहा है, width 14 metre inside diameter is dug 8 metre deep. इसकी डेप्थ दे रखी है 8 मीटर और इसका डायमीटर दे रखा है 14 मीटर, राइट। अब आगे क्या कह रहा है, the earth dug out is spread evenly over a remaining part of the field. तो इसका मतलब इसमें से जो मिट्टी निकली वो यहाँ सारे में स्प्रेड कर दी गई इवनली। आगे क्या कह रहा है, find the rise in the level of the field. हमें ये निकालना है कि कितना राइज किया ये फील्ड। इसके ऊपर डाल दी गई तो ऑब्वियसली उसकी हाइट इंक्रीज हो जाएगी। तो कैसे निकालेंगे, देखिए फील्ड क्या है, रेक्टेंगुलर है, लेकिन अगर हम उसमें मिट्टी डाल देंगे तो उसकी हाइट भी बन जाएगी। तो वो क्या किस फॉर्म में बन जाएगा, क्यूबॉइड फॉर्म में बन जाएगा। देखिए पहले रेक्टेंगुलर फील्ड था, लेकिन अगर हम इस पे मिट्टी बिछा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसकी हाइट इंक्रीज हो जाएगी, राइट। यहाँ तक मिट्टी आ जाएगी मान लीजिए, या यहाँ तक आ जाएगी, तो क्या होगा हमारा, ये क्या बन जाएगा, क्यूबॉइड। अब पहले जो जो दिया हुआ है वो वो लिख लेते हैं। हमें क्या दे रखी है, लेंथ दे रखी है फील्ड की, लेंथ ऑफ फील्ड दे रखा है हमें 35 मीटर, ब्रेथ दे रखा है हमें, ब्रेथ ऑफ फील्ड दे रखा है 22 मीटर, डायमीटर ऑफ वेल दे रखा है, डायमीटर ऑफ वेल दे रखा है 14 मीटर, और हमारी डेप्थ दे रखी है, लेंथ दे रखी है या हाइट दे रखी है, हाइट ऑफ वेल दे रखी है 8 मीटर, राइट। अब हमें हाइट निकालनी है, कितना राइज इन लेवल हुआ। अगर हम इस क्यूबॉइड में डालते हैं मिट्टी तो ये कितनी ऊंची आई, तो हम उस हाइट को लेट कर लेते हैं। Let the height Height of mud spread evenly on, जो कि स्प्रेड की गई है इवनली रेक्टेंगुलर फील्ड पे, वो हमने एच मीटर मान ली, राइट। तो अब देखिए वेल में से जितनी मिट्टी निकली वही स्प्रेड की गई, तो अंदर से निकली है तो हम Volume निकाल लेते हैं वेल का कि कितनी मिट्टी निकली। तो Volume ऑफ वेल कितना होता है, that is pi r square h, क्योंकि सिलेंडर की फॉर्म था, पाई की वैल्यू कुछ दे नहीं रखी, तो 22/7 आर कितना आया, आर आया हमारा, देखिए यहाँ डायमीटर दिया हुआ था तो रेडियस क्या हो जाएगा, यहाँ पे निकाल रही हूँ, रेडियस ऑफ वेल हो गया डायमीटर का आधा, that is 14 divided by 2, 7 metre आ गया, राइट। तो ये आ गया 7 इंटू सेवन, और हाइट हमें दी हुई थी वेल की 8, तो ये कितनी आ गई, 7 से 7 कैंसिल हुआ, तो 22 eight is 176 into 7, 7 six 42, 49, 53, 7 one 7 and 12, तो ये आ गया 1232 मीटर क्यूब आ गई हमारा Volume ऑफ वेल। देखिए ये आ गया हमारा वेल का कि कितनी मिट्टी हमारी निकली, उसका Volume आ गया। अब हमें, हमने वो मिट्टी जो निकली है मड, वो चारों तरफ हमने रेक्टेंगुलर फील्ड पे फैलाई है। अब जो यहाँ से मिट्टी निकली है, मड निकली है, वो हमने फील्ड पे फैलाई है, लेकिन हमने कहाँ नहीं फैलाई है, जो ये वेल का एरिया था, वेल का जो टॉप पे सर्कल दिख रहा था उस पे नहीं फैलाई है। तो हमने जहाँ जहाँ मिट्टी फैलाई है वो एरिया निकाल लेंगे। Area on which mud is to be spread, किस पे स्प्रेड हुई है, हमारा पूरा रेक्टेंगुलर एरिया पे स्प्रेड हुई है, एरिया ऑफ पूरे फील्ड पे स्प्रेड हुई है, रेक्टेंगुलर फील्ड, लेकिन हमारी जो मिट्टी है वो हमारे सर्कुलर पार्ट जो हमारा वेल था उसके सर्कुलर पार्ट पे नहीं हुई है, तो माइनस कर देंगे area of सर्कल जो वेल का है। तो ये कितना आ गया, एरिया कितना है रेक्टेंगुलर फील्ड का, लेंथ इनटू ब्रेथ। इसमें से माइनस कर देंगे पाई आर स्क्वायर, क्योंकि सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है। अब लेंथ और ब्रेथ कितनी दे रखी थी, 35 एंड 22, तो ये आ गई 35 इंटू 22 माइनस पाई की वैल्यू 22 अपॉन 7, आर कितना आया वेल का हमारा, आर आया था वेल का दैट इज 7, तो ये आ गया 7 इंटू 7, तो ये कितना आ गया, 7 से 7 कैंसिल हो गया, 35 इंटू 22 कितना आया, 35 इंटू 22, 2 5 ज़ 10, 2 3 ज़ 6 एंड 7, 10 एंड 7, तो ये आ गया 770। तो 770 में से माइनस हुआ 22 7 ज़ा इज 154, तो ये एरिया आ गया 6, 6 में से 5 गया इज 1 एंड 7 में से 1 गया 6 मीटर स्क्वायर आ गया। वो एरिया रेक्टेंगुलर फील्ड पे जो बचा है जहाँ पे मिट्टी फैलाई गई है, एक्सक्लूडिंग ये वेल का एरिया, राइट। अब हमें निकालना है कितना लेवल राइज हुआ। वो क्वेश्चन में कह रहा था कि कितना राइज हुआ, find the rise in the level of the field. तो कैसे निकालेंगे level rise in the field, कैसे निकालेंगे इन द फील्ड, फील्ड कैसे निकालेंगे, जितना Volume हमारा मिट्टी का निकला वेल में से, ये वाला Volume जो निकला उसको अगर हम डिवाइड कर दें इस एरिए से जितनी हमने मिट्टी स्प्रेड की जिस एरिए में, तो हमारा ये पता चल जाएगा कि कितना हाइट इंक्रीज की। तो हमने लिखा वो निकल के आया Volume ऑफ वेल डिवाइड करेंगे area on which mud is spread, उससे डिवाइड कर देंगे तो Volume कितना आया था वेल का, दैट इज 1232, 1232, और हमारा कितने एरिए पे स्प्रेड हुई मिट्टी, 616। तो ये कितना आ गया, देखिए 616 टू ज़ा, देखें टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, कैरी वन, टू वन ज़ा टू थ्री, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, देखिए टू ज़ा जा रहा है तो ये आ गई 2 मीटर। तो हमारी हाइट कितनी आ गई इस रेक्टेंगुलर फील्ड पे जो मड हमने डाली थी उसकी हाइट कितनी आ गई, 2 मीटर इज द आंसर।